से chair will examine it and will take the necessary steps. Sanjay ji.
बहुत बहुत धन्यवाद सभापति महोदय। मैं माननीय वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन जी के द्वारा लाए गए इस बजट का पूर्ण समर्थन करने के लिए खड़ा हुआ हूँ। अभी हमें अचानक बहुत वृहद ज्ञान की प्राप्ति हुई। 400 स्टार्टअप जिनके ज़माने में थे, जो स्वयं मंत्री थे जिनके ज़माने में 400 स्टार्टअप थे, वो आज पैंसठ हज़ार स्टार्टअप बनने के बाद कहते हैं कि यह ईज़ ऑफ डूइंग नहीं है। जिनके ज़माने में कुछ राज्यों में ही फूड सिक्योरिटी लागू थी और आज के ज़माने में जब दो साल से मुफ्त अनाज लगातार यह केंद्र सरकार दे रही है, तब इनको लगता है कि यह गरीबों का भला नहीं है। जब इनके समय में पैंतालीस हज़ार रुपये इंदिरा आवास में मिलते थे, आज डेढ़ लाख रुपए मिलते हैं, तो इनको लगता है यह गरीबों का भला नहीं है। तो माननीय, चूंकि मंत्री जी जिस जमाने में थे उस जमाने में इन्हीं के प्लानिंग कमीशन के अध्यक्ष चेयरमैन कहते थे कि चौबीस रुपया एक आदमी को खाने के लिए पूरे दिन में सफिशिएंट है। उस जमाने में ये साहब मंत्री थे, तो चौबीस रुपया में खिला करके प्रतिदिन सबको इन्होंने अमीर बना दिया था। अब अचानक हम लोगों से ये हो रही है कि भाई हम लोग हर किसी को कह रहे हैं कि हम तो आपको डेढ़ लाख का मकान देंगे, हम आपको मुफ्त अनाज देंगे, हम आपको गैस का चूल्हा देंगे, बिजली देंगे। तो जाहिर बात है कि यूपीए सरकार के मंत्रियों को यह सब लग रहा होगा कि यह तो गरीब नहीं है, तो सबको अमीर बनाने की योजना है, तो गरीबों को लेकर के इनको संकट हो गया। अध्यक्ष महोदय, सच बात तो यह है कि यह बजट वाकई अमृत काल का बजट है और जो स्वामी विवेकानंद जी ने आज से 100 साल पहले कहा था कि आने वाली शताब्दी भारत की होगी, सही अर्थों में यह बजट उस, उनके इन शब्दों को चरितार्थ करता है। अगर हम बात करते हैं दो हज़ार सैंतालीस की, मैं लगातार सुन रहा था प्रेसिडेंशियल स्पीच से लेके अभी तक, इन लोगों को बहुत तकलीफ होती है कि आप आज ही 25 साल आगे की बात कर रहे हैं। इन लोगों को यह भी समझ नहीं है कि सर देश दीर्घकालीन योजनाओं से ही चलता है। जिंदगी भर इन लोगों ने पाँच साल जब शासन किया तो चार साल घोटाले में बिताते थे और एक साल मुफ्त रेवड़ियां बांटते थे और उम्मीद करते थे कि फिर हम सरकार में आ जाएंगे। तो इनके तो ऐसे ही पंचवर्षीय योजनाएं चलती थी। आज अगर हम एक विश्वास की नींव रख रहे हैं और इस विश्वास के साथ जा रहे हैं कि दो हज़ार सैंतालीस में भारत विकसित देश बनेगा और उसके लिए हम सारे प्रयास कर रहे हैं, तो महोदय लोगों को कष्ट हो रहा है। यह इन लोगों के लिए हमेशा से बजट होता था एक खेल, सत्ता का खेल होता था। इसमें टैक्स बढ़ा दो, उसमें घटा दो, और जिसको टैक्स बढ़ाना है उसको पहले से खबर कर दो कि वह बेच दे, जिसमें घटाना है पहले से खबर कर दो कि वह खरीद ले, और बैठे बैठाए लोगों को पैसे बन जाएं। आज हम जब बजट बनाते हैं तो हम लोग एक स्टेबल बजट बनाते हैं। हर साल ये खेल नहीं चलता है ऊंचा नीचा करने का। और हम लोगों ने जो पिछले सात वर्षों में जो भी काम किया है, और अगर केवल दो साल की बात करें तो पिछले साल साढ़े पाँच लाख करोड़ रुपए कैपिटल एक्सपेंडिचर में और इस साल साढ़े सात लाख करोड़ कैपिटल एक्सपेंडिचर में। इनके सरकार में, यूपीए की सरकार में यह तो पूरे एक साल का बजट होता था, और उतना आज हम केवल और केवल प्रधानमंत्री गति शक्ति और कैपिटल एक्सपेंडिचर्स में हम व्यय कर रहे हैं। अध्यक्ष महोदय, जब एक बड़ा हाईवे बनता है तो वह केवल एक हाईवे का निर्माण नहीं होता, उसके कारण न जाने हजारों मजदूरों को रोजगार मिलता है, हजारों लोगों को जो बालू का काम करते हैं, अलकतरा का काम करते हैं, गिट्टी का काम करते हैं, सीमेंट का काम करते हैं, छड़ का काम करते हैं, इन सभी भी जो एलाइड जॉब्स हैं, जो इनके एलाइड उद्योग हैं, इन सबों को भी उससे मदद मिलती है। और इसके का जो हम लोगों ने राष्ट्रीय राजमार्ग, रेलवे, हवाई अड्डे, बंदरगाह, इन सभी में जो हम विश्व स्तरीय अवसंरचनाओं का निर्माण कर रहे हैं, इससे न केवल हम वैश्विक बाजार के डिमांड सप्लाई चेन से जुड़ करके एक प्रधानमंत्री जी ने जो सपना देखा है कि विश्व के हर घर में मेड इन इंडिया का एक सामान अवश्य होना चाहिए, उस सपने को चरितार्थ करने वाला यह बजट है। हम पीएलआई के माध्यम से केवल चौदह क्षेत्रों में साठ लाख रोजगार देने की बात कर रहे हैं और पांच वर्षों में उनका बिजनेस तीस लाख करोड़ का होगा। पर न जाने हमारे विरोधी दल के नेता किस तरह से बजट सुनते हैं, यही मुझे समझ में नहीं आता है। ये साठ लाख रोजगार केवल चौदह क्षेत्रों की बात हो रही है, इसके अलावा हमने लाखों रोजगार, चाहे वो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री हो, चाहे अन्य क्षेत्रों, उन सबों में हम लोगों ने रोजगार देने का काम किया है। माननीय प्रधानमंत्री जी स्वयं वो कह रहे थे कि सत्ताईस लाख रोजगार केवल सॉफ्टवेयर के इंडस्ट्री में आया है। इतना ही नहीं, जो सरकार ने एवीजीसी के लिए टास्क फोर्स बनाया है, यह भी एक बहुत बड़ा आगे के समय में जॉब देने का एक बहुत बड़ा कारण बनेगा इस देश के लिए, क्योंकि animations, visual effects, gamings, comics, ये बिल्कुल नए तरह के सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री है और इसके लिए एक टास्क फोर्स बना करके इसकी दीर्घकालीन योजना, सर मेरे को ट्वेल्व टू फिफ्टीन मिनट्स है सर। आ, उसी प्रकार रेलवे के क्षेत्र में भी दो हज़ार किलोमीटर रेल मार्ग के रेल दुर्घटनाओं को बचाने के लिए कवच संरचना, चार सौ वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन, सभी रेल लाइनों का विद्युतीकरण, डबल डबलिंग जैसी रेल लाइन डबलिंग जैसी योजनाओं से भारतीय रेल अत्याधुनिक बनेगी, बल्कि रेल में भी रोजगार के बहुत सारे अवसर मिलेंगे। उसी प्रकार अध्यक्ष महोदय, इस बजट में C T G M S C scheme अर्थात credit guarantee trust for micro and small enterprises को जो तीन लाख रुपए का अतिरिक्त ऋण दिया हुआ है, यह छोटे और लघु उद्योगों के लिए बहुत सारे रोजगार के अवसर देगा।
इतना ही नहीं अध्यक्ष महोदय, कोरोना की विपरीत परिस्थितियों में हमने जो emergency credit line guarantee scheme दिया, इसके कारण एक करोड़ तीस लाख एमएसएमई उद्योगों को न केवल हम बचाने में सफल हुए बल्कि आगे बढ़ाने में भी सफल हो सके। अध्यक्ष महोदय, सभापति महोदय, एक सौ PM Gati Shakti cargo terminal, one product one station, इन सब को जोड़ने के लिए चार नए मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क, यह सभी ऐसी योजनाएँ हैं जो अगले 25 वर्ष में भारत को विकासशील देश से विकसित देश में खड़ा कर देंगी। बैंक के द्वारा पीएमईजीपी की योजना जो है, अध्यक्ष महोदय अभी बात कर रहे थे माननीय जी की, बहुत सारे बिहारी मजदूर आए थे, वो सही बात है, वो त्रासदी हम सबों ने देखी है, लेकिन प्रधानमंत्री के जो पैकेज था और ये पीएमईजीपी योजना, इसका अगर उदाहरण देखना है तो मैं विरोधी दलों के सांसदों को इनवाइट करता हूं कि चले मेरे लोकसभा क्षेत्र में, हमारे यहाँ इस तरह के लोगों को पीएमईजी के माध्यम से एक हमने चनपटिया में 200 से ज़्यादा स्टार्टअप किए हैं और उन लोगों ने आज जो मजदूर पैदल चल के मेरे यहाँ आए थे, वैसे 200 लोगों ने एक स्टार्टअप जोन बना के पूरा अप्रैल के फैक्ट्री लगाई है और एक 3000 लोगों को रोजगार वो लोग दे रहे हैं जो कभी खुद मजदूर थे, आज वो उद्यमी बन चुके हैं और यह सब पीएमईजीपी योजना के कारण हो सका है। इतना ही नहीं अध्यक्ष महोदय, प्रधानमंत्री जी ने भी मन की बात में प्रमोद, जिस प्रमोद कुमार की बात की थी, वह भी हमारे एक दूसरे प्रखंड का रहने वाला है, जो वो भी मजदूर आया था और एलईडी की फैक्ट्री बना के आज वह उद्यमी बना हुआ है। इस देश में ऐसे हजारों उदाहरण मौजूद हैं जिन्होंने पीएम पैकेज से लाभ उठा करके न केवल अब खुद आर्थिक रूप से सशक्त हुए बल्कि हजारों नए लोगों को रोजगार देने का इन लोगों ने काम किया है। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण यह है कि जनवरी में हमारा जीएसटी कलेक्शन रिकॉर्ड एक लाख चालीस हजार करोड़ हुआ है। हमारा निर्यात जो है वो 390 बिलियन डॉलर के ऐतिहासिक स्तर पर पहुंचा है और यही बताता है कि कोरोना की परिस्थितियों में सरकार की नीति, नियत और दिए गए पैकेज बिल्कुल सही थे। आईएमएफ का भी मानना है कि इस बार ग्रोथ 9.2 परसेंट रहेगा और 22-23 में भी आंकड़ा 8.5 प्रतिशत रहने वाला है। इस बजट का जो दूसरा सबसे बड़ा परिवर्तन है वह शिक्षा के क्षेत्र में है। एक कक्षा एक टीवी चैनल से हम आगे बढ़ करके अब 200 टीवी चैनल्स पे जा रहे हैं कि हर बच्चे हर रीजनल लैंग्वेज में सारे सब्जेक्ट्स पढ़ सकें। इस और इतना ही नहीं, उसके आगे बढ़ के जो डिजिटल यूनिवर्सिटी बनाने का जो इस सरकार ने निर्णय लिया है, इससे अनेक बच्चे युवाओं को आगे बढ़ने में मदद मिलेगी। और साइंस मैथ्स के लिए साढ़े सात सौ वर्चुअल लैब्स, पचहत्तर नए स्किल ई लैब्स, गिफ्ट सिटी में वर्ल्ड क्लास फॉरेन यूनिवर्सिटीज़, ये सब ऐसी योजनाएँ हैं जो युवाओं को एक नए मकाम पे खड़ा करेगी। स्वास्थ्य क्षेत्र में भी हमारा आवंटन पिछले साल भी ऐतिहासिक रहा, इस साल भी बहुत अच्छा है महोदय। और इसके साथ जो पीएम केयर से और सीएसआर के माध्यम से जो उद्योगों से हम लोग और पीएसयू से जो हजारों करोड़ रुपए स्वास्थ्य क्षेत्र में मिले हैं, वह भी एक बहुत अच्छा असर हमारे स्वास्थ्य की क्षेत्र में डालेंगे।
रोजगार और शिक्षा के अलावा गरीबों के लिए 80 लाख नए मकान, 2 लाख सक्षम आंगनवाड़ी, कृषि क्षेत्र में दो दशमलव सैंतीस लाख करोड़ रुपए से एमएसपी की खदान की खरीदारी, गंगा के किनारे 5 किलोमीटर तक ऑर्गेनिक फसलों को बढ़ावा देना, और इतना हम गरीबों के लिए यह सब कर रहे हैं तो अमीरों के लिए, एक मिनट सर, अमीरों के लिए भी 30% क्रिप्टो करेंसी पर टैक्स वसूलना बताता है कि हम लोग और यूपीए सरकार का क्या डिफरेंस है। उन लोग, हम लोग कभी वोट बैंक की पॉलिटिक्स नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम देश को मजबूत करने की, देश को आगे बढ़ाने की और हम आत्मनिर्भर भारत के लिए पूर्णतः संकल्पित हैं और श्रेष्ठ भारत ही हमारी सिद्धि है। इसलिए मैं माननीय वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन जी को बधाई देता हूं कि यह बजट न सिर्फ भविष्यमुखी है बल्कि सर्वस्पर्शी और व्यापक तौर पर समाज के सभी वर्गों के लिए हितकर है। आपने इतना देर मुझे बोलने का मौका दिया, धन्यवाद सभापति महोदय।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद Dr. Jaiswal. Sriranga Appa Varne, the next speaker.